तो हलो दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं यानि कि हिंदी अर्थ समझाने वाले इस चेप्टर का जो यह चेप्टर हमारे चेप्टर का नाम है दा लिटल गाल ठीक है यहां पर डू यू फिल यू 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 प्रेंट बेटर नाउ तो यह चेप्टर होथी इंट्रेस्टिंग है चेनल पर नए है तो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं कि सब्सक्राइब करके घंटा बटन को दवा लेने ताकि नई वीडियो इसके अप्टेट आपको टाइम पर मिल जाएंगी ठीक है चलिए फिर सुरू करते हैं यहां पर टू दा लिट लिट लगाल के लिए कहा गया है छोटी से बच्ची के लिए जो एक बच्ची है बच्ची के लिए यह बच्ची को तो जो बच्ची थी बच्ची के पिता जी वो इस बच्ची के लिए डराओने इस देविक्ती थे मतलब इस तरह को नोंका बरताओ थपा कि अच्छे थे वो अंदर से एंड आवाइड डिए एंड आवाइड एवरी मो एंड ऑवाइड ठीक है और अक्सर इगनॉर कर दिया करते थे बच्ची को ठीक है एक दन की बात है यृनिकी हर सुबह वो एक जरूरी बात किया करते हैं मतलब जो की डेली उनका करना यी था एक आज़त थी उनकी पिता जी की क्या थी कि every morning before going to work पितेक हर सुवह काम पर जाने पहले he came into her room वह उनके room में आते थे क्या उसके room में आते थे पिता जी ठीक है बच्ची के room में आते थे and gave her a casual case और उसे casual यानि की एक kiss देकर के मतलब सिदे kiss दिया ना खिलाया और ना कुछ किया मतलब हलका सा normal सा बात वात की जो की नहीं तो kiss देकर और अपने office के लिए चले जाते थे kiss कर के माथे पर गाल पर कुछ भी ठीक है पिता जी to which she responded with good bye father और जिसका उत्तरवा कैसे देते थी and oh there was a glad sense of relief and oh and oh कहती बच्ची oh मतलब उसने relief की राहत की सास ली there was a glad sense of relief when she heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long road ठीक है कहना का मतलब यह है कि जब पिता जी किस देकर के और अपना बैग लेकर के गाड़ी में बैठके और निकल जाते हैं घर से बाहर तब बच्ची को राहत की सास मिलते है और वह है उसे अच्छा लगता है ठीक है जब वह सुनती है गाड़ी की आवाज slow होती जा रही है जैसे गाड़ी पिता जी की गाड़ी या अधिर धिर दूर जा रही है तो गाड़ी की आवाज slow होती जा रही है फेंटर एंड फेंटर डाउन ठीक है तब बच्ची को ज़्यादा अच्छा लगता है कि हाँ पिता जी अब चले गए फिर उसके बाद क्या होता है in the evening when he came home in the evening when he came home और साम के जब घर आया she stood near the staircase जब घर आया तो she miss ho बच्ची ठीक है यहाँ वच्चोटी सी बच्ची she stood near the staircase and heard his loud voice in the hall ठीक है वच्चोटी सी बच्ची सीडियों में खड़ी हुई थी ये सीडियों की स्टेर के स्पकड़े हुई खड़ी हुई थी बच्ची वह और and heard his loud voice और उसने अपने पिता जी की तेज अवाज सुनी इन्दा हाल हाल में उसने अपने पिता जी जैसे पिता जी साम के आए तो अपने पिता जी की तेज अवाज सुनी हाल में उसने और क्या सुनी bring my tea into the driving room मेरी driving room का मतलब होता हुई जो mail porch बैठका होता है तो वहाँ पर जल्दी से मेरी चाय लाओ ठीक है जल्दी से मेरी चाय लाओ hasn't the paper come yet क्या अभी तक paper नहीं आया है hasn't the paper come yet क्या अभी तक paper नहीं आया है ठीक है फिर mom कहती है mom कहती है go and see if my paper out there go and see if my papers out there मा कहती है जाओ और देखो कि क्या paper तो नहीं डला है and bring me my slippers और मेरे लिए चपल लाओ and bring me my slippers और मेरी चपल लाओ तो उस लड़की का नाम था कैजिया mother would call to her जो मम्मी उसको पुकाया करती थी मतलब बुलाया करती थी कैजिया नाम लेकर उस बच्ची को if you are a good girl you can come down and take off father's boots तो किसको कहती थी मम्मी उसको कैजिया को बच्ची छोड़ी बच्ची को कह रही थी कि यदि तुम अच्छी बच्ची हो कैसी बच्ची हो अच्छी बच्ची हो if you are a good girl यदि तुम अच्छी बच्ची हो you can come down तुम नीची आ सकती हो या नीचे आओ and take off father's boots और पिता जी के या पापा के जूते ले जाओ या जूते उतार दू ठीक है न slowly the girl would तो जो बच्चे छुड़ धेरे आई would slip down the stairs तो हलके से चुपके से नीचे उतार ना more slowly still across the hall पूरे hall में भी वह बहुत ही slow और आराम से हेट रही थी and push open the driving room दूर और उसने अपने driving room का जो दर्वाजा था उसने धक्का देकर खोला push open का मतलब होता धक्का देकर खोला by that time he had his spectacles by that time उस समय तक he had his spectacles उसने अपना चस्मा भी पहन लिया था किसने उसके पिता जी ने किसने उसके पिता जी ने अपना चस्मा पहन लिया था and looked at her looked at our her her hour them in a way that was terrifying to the little girl और इस तरह से देख रहे थे चस्मा पहन के और अपने बच्ची को इस तरह से देख रहे थे भाई देखो जो उसकी बच्ची थी पिता जी को डर रही थी तो आराम से चुपके चुपके धीरे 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 पिता जी की और जा रही थी वो तो पिता जी ने जब तक चैस्मा भी पहल लिया उसके पहुंचने इस पहले और अब बच्ची को देख रहे थे कि हाँ बच्ची धेरे धेरे आ रही है ठीक है तो इस तरह से देख रहे थे मानो तो देट वाज टेरिफाइंग टू दा लेटल गल कि जैसे वह बच्ची को डरा रहे हूँ है न मतलब बच्ची से प्यार नहीं करते थे ऐसा बरताओ करते थे जैसे डराऊना सा बरताओ बच्ची डर रही थी है न कैजिय डर रही थे वेल कैजिया हरी अप एंड पुल ओफ दीज बूट्स एंड टेक देम आउटसाइड है वे बीन गुड गल टूड़े तो अब वो कौन कहता है वेल अच्छा काजिया ठीक है हरी अप एंड पुल ओफ दीज बूट्स कहते हैं कि आओ और मतलब जल्दी करो और इन जूटों को बूट्स इन जूटों को टेक देम आउटसाइड इन जूटों को बाहर रख दो क्या कर दो टेक देम आउटसाइड इन जूटे जूटे जो है इनको बाहर रख दो have you been a good girl today, क्या तुम आज बहुत अच्छी लड़की बन गई हूँ, है ना या आज तुम बहुत अच्छी लड़की हूँ, तो I didn't I didn't know father, यनिकी वो बच्ची तुतलाते हूँ कहते है पता जी मुझे पता नहीं है कि मैं अच्छी हूँ या खराब हूँ, ठीक है, इस तरह से बोलती है You didn't know You didn't know If you stutter like that Mother Will have to take you to the doctor है ना मतलब तुतला रही थी हलका सा तुतला रही थी तो उसको उसके पता जी को लगा कि इससे कोई प्रॉबलम है तो you don't know You don't know इस तरह से बोल रही थी तो पिता जी ने मतलब उसको कहा कि If you stutter like that यदि तुम्हें इस तरह से तुतलाओगी तो mom तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाएंगी कहां पर ले जाएंगी डॉक्टर के पास ले जाएंगी If you stutter like that यदि तुम्हें इस तरह से तुतलाओगी बोलोगी धीरे धीरे से लो तो mother will have to take you to the doctor mom को तुम्हें doctor के पास ले जाना होगा ठीक है have to take take miss ले जाना to you the doctor फिर इसके बाद say never I studied with other people लेकिन जो बच्ची थी बच्ची किसी के साथ भी studied नहीं करती यह नहीं कि तुतलाती नहीं थी हकलाती नहीं थी है ना हकलाना एक तुतलाना होता एक हकलाना होता है तो हकला रही थी stutter का मतला होता हकला रही थी head quite given it up तो जो बच्ची थी और किसी और के साथ नहीं हकलाती थी किवल पिता जी के सामने ऐसा हो जाया करती थी फिर head quite given it up फिर उसने बिल्कुल ही से त्याग दिया था बट अनली विद फादर लेकिन उसने क्यों पिता जी के साथ ठीक है विकॉज देन सी वाज ट्राइंग टू ट्राइंग सो हाड टू से दे वर्ड्स प्रॉबली प्रॉपरली क्योंकि चूंकि वह फिर भी वह वह कोहिस कर रही थी हिमत कर रही थी अपने पिता जी से अच्छी तरह से बात करने मैं और अच्छी तरह से बात करने के लिए प्रियास कर रही थी वह वाज दा मैटर बात क्या है वाट आर यू लोकिंग सो रेज्ट अबाउट ठीक है तो mom कहती है क्या कहती है फिर mom तो mom पूछती है कि what's the matter क्या बात है what are you looking तुम क्या देख रही हूँ क्या ढूंड रही हूँ so wrenched about तुम किस चीज के बार में इतनी चिंते तुम परिसान हो mom बोलती है I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide तो mother कहती है I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide कास कि तुम तुमने सीखा होता है न या तुमने you taught, taught का मतलब होता सिखाना, कास कि तुमने इस बच्चे को सिखाया होता not to appear on the brink of suicide मतलब खुद खुशी या मर जाने कि तरह से करते हैं खुद खुशी करने के बारे में तुमने सिखाया होता मतलब कि निगेटिव नहीं है आपर not to appear on the brink मतलब इस तरह से तुमने सिखाया होता मतलब पिता जी को बोल रही है उसके मम्मी जो है पिता जी को बोल रही है कास कि तुमने अपनी बच्ची को इस तरह सिखाया होता कि ऐसा ना लगी, मतलब बच्ची के जो वरताओ था ऐसा लग रहा था जैसे एक खुशी करने वाली हूँ पिता जी के सामने, तो पिता जी से मम्मी कहती है कास तुमने इस बच्ची को ऐस प्यार दिया होता और एचा कुछ सिखाया होता कि इसका वरताओ जो है अच्छा रहता तो here काजिया, कैजिया कहती है carry my tea cup back to the table carefully फिर here काजिया ये लो carry my tea cup मेरा चाय वाला cup ले जाओ back to the table carefully तो उसके मम्मी चाह का एक कप ले हुए थी तो काजिया को देते हुए बोलती है कि काजिया इस चाह के कप को जाकर के टेबल में अच्छे से रख दू ठीक ना he was so big वह बहुत बड़ा था his hands and his neck especially his mouth when he yawned कौन बड़ा था उसके पिता जी बहुत बड़ी थे his hands and his neck उसके हाथ और उसके गरदन बड़ी थी especially his mouth especially his mouth उसका मौह भी बहुत बड़ा था जब वह जम्हाई लिया करता था तो उसका मौह भी बहुत बड़ा हो जाता था thinking तो thinking about him alone was like thinking about a giant तो thinking about him उसके बारे में अकेले में सोच कर alone was like thinking ऐसा लगता था जैसे कि किसी giant का मतला होता है कोई बहुत बड़ा सरेर से भारी भरकम इंसान तो जब बच्ची सूचती थी तो उसे ऐसा लगता था कि वह ऐसा सूच रही है अपने पिताजी के बारे में जैसे कि उसके पिताजी कोई बहुत बड़ा सैतान हो है ना इस तरह से तो यहाँ हमने किवल अभी तीन पॉइंट ही कवर किये हैं तीसरा तक तो अंगली वीडियो में हम चौथा पॉइंट को कवर करेंगे तो यह दि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना अंगली पार्ट के लिए और हाँ अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और जिए आप पार्ट तू देखना चाहते तो पार्ट तू की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी पार्ट तू की मैंने वीडियो अलेडी बना दी है और आपको description पर यहां more लिखा होगा तो more पर click करेंगे तो वहाँ पर नीचे आपको part 2 की link मिल जाएगी मिलते हैं फिर next video में